Knowledge Gain के वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताने वाले हैं आदित्य L1 गुरुत्वाकर्षण के बीच फंसा सैटेलाइट कहाँ जाएगा। Aditya L1 mission, Bharat ने स्पेस की दुनिया में एक बार फिर इतिहास रच दिया है।
32 seconds into the flight.
चाँद पर उतरने के बाद भारत ने स्पेस में आज एक और लंबी छलांग लगाई है।
The three liquid fuel main engines soon will throttle back to 72% of rated performance down in the bucket, reducing the stress on the shuttle as it goes transonic.
Aditya L one Aditya L one अपनी मंजिल लैग्रेंज पॉइंट एक पर पहुँचा और हेलो ऑर्बिट में स्थापित हो गया। इसरो के इस अभियान को पूरी दुनिया में उत्सुकता से देखा जा रहा है, क्योंकि इसके साथ पेलोड सौर घटनाओं की गहन स्टडी करेंगे। ये सातों पेलोड वैज्ञानिकों को सूर्य से जुड़े डेटा मुहैया कराएँगे, जिससे सूर्य के विकिरण, कणों और चुंबकीय क्षेत्रों की स्टडी संभव हो पाएगी। आपके मन में ये सवाल जरूर उठ रहा होगा कि पाँच साल में मिशन पूरा होने के बाद आदित्य एल एक का क्या होगा, वह कहाँ चला जाएगा। बता दें कि आदित्य L1 ने 126 दिनों में 15 लाख किलोमीटर का सफर तय किया। आदित्य L1 अगले पाँच साल तक सूर्य का अध्ययन करेगा और महत्वपूर्ण आंकड़े जुटाएगा। इसरो के चेयरमैन एस सोमनाथ ने कहा कि ये हमारे लिए बहुत संतोषजनक है, क्योंकि ये एक लंबी यात्रा का अंत है। लॉन्चिंग से लेकर अब तक 126 दिन बीत चुके हैं। मंजिल तक पहुंचना हमेशा एक चिंताजनक पल होता है, लेकिन हम इसके बारे में बहुत आश्वस्त थे, इसलिए जैसा अनुमान लगाया गया था वैसा ही हुआ। हम बहुत खुश हैं। जान लें कि जिस हेलो ऑर्बिट में आदित्य एल एक स्थापित हुआ है, वह एल एक की ऐसी कक्षा है जहां सैटेलाइट और स्पेसक्राफ्ट स्थिर रहते हुए काम कर सकते हैं। यहाँ सूर्य और पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बिल्कुल बराबर होता है, जो सैटेलाइट को वहीं रोके रखता है। बता दें कि हेलो ऑर्बिट में आदित्य एल एक अलग अलग एंगल से सूर्य की स्टडी कर सकेगा। यहाँ ग्रहण की बाधा भी नहीं पड़ती है, क्योंकि ये ऑर्बिट एल वन पॉइंट के आसपास उसी तरह चक्कर लगाती है जैसे धरती सूर्य के चारों ओर घूमती है। आदित्य एल एक मिशन इसरो के लिए आसान नहीं था। इसमें इसरो के सामने कई चुनौतियां थीं। इसरो के लिए सबसे बड़ी चुनौती ऑर्बिट में आदित्य एल एक को रखना थी। हालांकि धरती और सूर्य के गुरुत्वाकर्षण बल को भी एक समान रखते हुए ट्रेजेक्टरी वेलोसिटी को मेंटेन करते हुए आदित्य एल एक सफलता से लैग्रेंज पॉइंट एक पर पहुंच गया। आदित्य एल एक सौर उत्सर्जन की घटना।